आज हम स्टार्ट करते हैं number theory का फर्स्ट चैप्टर Divisibility. सबसे पहले बात करते हैं कि Divisibility क्या होती है। इसके लिए हमें कोई इंटीजर्स का सेट चाहिएगा, मतलब हमें सिर्फ इंटीजर्स ही चूज करने हैं। तो Divisibility की डेफिनेशन होती है एन इंटीजर ए, कोई इंटीजर ए है जो कि क्या होना चाहिए, non zero, is said to divide another integer B. वो किसी दूसरे इंटीजर बी को कब डिवाइड करेगा, if there exist another integer C such that B is equal to A C. कि हम ये करते होते थे ना कि जो ए है वो कोई आपको इंटीजर दे रखा है, ये नॉन जीरो इंटीजर है, जिससे डिवाइड करते हैं हमेशा वो नॉन जीरो होना चाहिए, ये तो आपको पहले से पता है। तो हम कब कहेंगे कि ये जो नॉन जीरो इंटीजर ए है वो इस इंटीजर बी को डिवाइड करता है, अगर मान लो मैं इस बी को ए से डिवाइड करूँ, रिमाइंडर जीरो आ जाए और यहाँ पे क्वेश्चन सी आ जाए, तो मैं ऐसे लिखती होती हूँ ना, जो डिवीजन एल्गोरिथम होती है, बी इज इक्वल टू मतलब dividend is equal to divisor multi quotient plus remainder, remainder zero है तो ये जीरो हो जाएगा, ये सब कुछ होता है। तो इस केस के अंदर भी यही चीज़ है कि हम कब बोलेंगे कि ये जो इंटीजर ए है वो किसी दूसरे इंटीजर बी को डिवाइड करता है, अगर हमें एक इंटीजर सी मिल जाए such that b is equal to A C, mean जिसको हम डिवाइड कर रहे हैं उस नंबर को हम, यानी कि उस इंटीजर को हम लिख पाएँ कुछ उस इंटीजर के मल्टीपल में जिससे हम डिवाइड कर रहे हैं बी को, यानी कि ए इंटू सी, जहाँ ये सी भी इंटीजर होना चाहिए, ए नॉन जीरो इंटीजर होना चाहिए और बी भी इंटीजर होना चाहिए। अगर ये कंडीशन आ जाती है तो हम बोल सकते हैं कि जो ये इंटीजर ए है वो इंटीजर बी को डिवाइड करता है, दूसरा कि बी है वो ए से डिवाइड हो रहा है, या फिर ए है वो बी का डिवाइजर है, इन तीनों में से कुछ भी कह सकते हैं। और इसे हम सिंबॉलिकली इसके अंदर इस तरीके से डिनोट करेंगे कि ए बी को डिवाइड करता है, ए डिवाइड्स बी, ए है वो इस बी को डिवाइड करता है। ए डिवाइड्स बी का मतलब ये नहीं है कि ए अपॉन में बी, ये हम जो पहले नोटेशन यूज किया करते थे, बट इसका तो अलग मतलब निकलता है कि बी है वो ए को डिवाइड कर रहा है, बट हमें तो ये लिखना है ना कि ए डिवाइड्स बी, तो उसके लिए थोड़ी हम जो ऑब्लिक लाइन लगाएँगे, ए डिवाइड्स बी। अगर ए है वो बी को डिवाइड करता है तो हमेशा माइनस ए बी क्या करेगा, बी को डिवाइड करेगा। और इंटीजर्स का सेट होता है zero one two three and so on, और इस तरफ से minus one minus two minus three and so on, और कभी भी इंटीजर्स पॉइंटों में नहीं आते। एग्जाम्पल के लिए कंसीडर कर लेते हैं, देखते हैं कि क्या थर्टीन फिफ्टी टू को डिवाइड करता है।
थर्टीन है वो फिफ्टी टू को डिवाइड करेगा। क्यों? क्योंकि हमें एक इंटीजर फोर मिलेगा कि इस फिफ्टी टू को हम क्या लिख पाए? थर्टीन इंटू में फोर। एक इंटीजर हमें मिल रहा है तो इसका मतलब हम कह सकते हैं कि थर्टीन है वो फिफ्टी टू को डिवाइड कर रहे हैं, क्योंकि ये है वो इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं। दूसरा, क्या फोर नाइन को डिवाइड करता है? जब हम नाइन को फोर से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास जो सी की वैल्यू ये आएगी टू पॉइंट टू फाइव। ये एक इंटीजर तो नहीं है, इंटीजर नहीं है, इसका मतलब हम कह सकते हैं कि वो फोर है वो नाइन को डिवाइड नहीं करता। क्यों? क्योंकि हमें एक इंटीजर सी मिल ही नहीं रहा जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करे। तो ये थी Divisibility की डेफिनेशन। तो इसमें ये थोड़ा सा सिंबल ध्यान रखना, उल्टा मत लगा देना। दोबारा एक बार रिपीट कर देती हूँ कि किसी नॉन जीरो इंटीजर को हम कब कहेंगे कि वो किसी इंटीजर बी को डिवाइड कर रहा है, अगर हमें एक तीसरा इंटीजर सी मिल जाए कि हम इस बी को इस इंटीजर ए के सब मल्टीपल में लिख सकें, तो हम बोल देंगे कि जो ए है वो बी को डिवाइड कर रहा है। आगे कुछ रिजल्ट्स हैं कि ए है वो जीरो को डिवाइड करता है। ए हमेशा ही, हमेशा कोई भी नॉन जीरो नंबर जीरो को डिवाइड जरूर करेगा। क्यों? क्योंकि हम जीरो को लिख सकते हैं ए के कुछ इंटीजर मल्टीपल के अंदर, जहाँ ए वो नॉन जीरो होना चाहिए। और वन एक ऐसा इंटीजर होता है जो हर एक नॉन जीरो इंटीजर को डिवाइड करता है। वन है वो ए को डिवाइड करेगा। क्यों? क्योंकि हम ए को लिख सकते हैं वन इंटू में ए, क्योंकि ए भी तो एक इंटीजर ही है। थर्ड, हमेशा हर एक इंटीजर खुद को जरूर डिवाइड करेगा। इंटीजर ए है वो डिवाइड करता है ए को। क्यों? क्योंकि इस ए को हम लिख सकते हैं इस ए के कुछ इंटीजर मल्टीपल के अंदर। वन एक इंटीजर है और ए यहाँ पे नॉन जीरो होना चाहिए। ये समझ में आ गई। अब है कुछ डेफिनेशंस प्रॉपर डिवाइजर कि ये जो हम डिवाइड कर रहे थे ना, ये ए यहाँ पर हम ये जो जिस नम जिस इंटीजर से हम किसी दूसरे इंटीजर को डिवाइड कर रहे थे तो ये डिवाइजर कहलाते थे। तो ये डिवाइजर है वो प्रॉपर डिवाइजर कब कहलाएगा? A non zero number a is said to be proper divisor of number b. कि किसी नॉन जीरो नंबर को हम कब बोलेंगे कि ये जो है वो बी का प्रॉपर डिवाइजर है, अगर ए है मतलब ये नंबर बी को डिवाइड भी कर दे और ए है वो ना तो वन के इक्वल होना चाहिए, ना ही माइनस वन के इक्वल, ना ही बी के इक्वल, ना ही माइनस बी के इक्वल। अगर ए की वैल्यू इन चारों के कुछ अलावा है तो हम बोल देंगे कि ए है वो बी का प्रॉपर डिवाइजर है।
जैसे हम बात करते हैं कि सिक्सटीन है, सिक्सटीन को कौन कौन डिवाइड कर सकता है? वन भी डिवाइड कर सकता है, टू भी, फोर भी, एट भी, सिक्सटीन भी, माइनस वन भी, माइनस टू भी, minus four भी, minus eight भी, माइनस सिक्सटीन भी। ये सारे के सारे सिक्सटीन को डिवाइड करते हैं। बट प्रॉपर कौन से होंगे? इनको छोड़ के, वन माइनस वन को छोड़ के और इस खुद नंबर को छोड़ के, सिक्सटीन माइनस सिक्सटीन को छोड़ के जो बचे two four eight minus two minus four minus eight, ये इसके क्या कहलाएँगे? प्रॉपर डिवाइजर। और ये जो one minus one sixteen minus sixteen है, ये इसके इम्प्रॉपर डिवाइजर कहलाएँगे। तो किसी भी नॉन जीरो नंबर के लिए उसके इम्प्रॉपर डिवाइजर क्या होते हैं? प्लस माइनस वन और प्लस माइनस बी। ठीक है, अब है इवन नंबर। इवन नंबर आप छोटी क्लासेस में ही करते आए हो कि ऐसा नंबर जो टू से डिवाइड हो जाए वो इवन नंबर कहलाता है। तो इसमें भी सेम है कि किसी नंबर को हम इवन नंबर कब बोलेंगे? अगर वो नंबर क्या है, टू से डिविजिबल है, मतलब हम उस नंबर को टू के मल्टीपल, सम इंटीजर मल्टीपल में लिख पा रहे हैं। इवन नंबर को डिनोट करते हैं टू के, क्योंकि कोई भी इवन नंबर होगा वो टू के मल्टीपल में ही होगा, जहाँ के कोई नंबर है। इवन नंबर का एग्जाम्पल है zero two four six eight. Zero एक इवन नंबर है, क्यों? क्योंकि जीरो को हम लिख सकते हैं zero is equal to two into में जीरो, टू का मल्टीपल है। टू भी एक इवन नंबर है क्योंकि टू को लिख सकते हैं टू इंटू में वन, टू के मल्टीपल में है। तो ये सारे सारे टू के मल्टीपल में लिख सकते हैं। तो ये क्या हो गए सारे सारे इवन नंबर। और ऑड नंबर जो टू से डिवाइड नहीं होते वो ऑड नंबर कहलाते हैं। और ये इन जनरल किस फॉर्म के होते हैं? टू के प्लस वन की फॉर्म में, जहाँ पे के कोई भी नंबर है, ऑड नंबर होता है one three five seven up to so on. One को हम लिख सकते हैं टू इंटू में zero plus one, two three को लिख सकते हैं टू इंटू में वन प्लस वन, तो ये कुछ टू इंटू में के प्लस वन टाइप का ही होगा। तो ये सारे के सारे ऑड नंबर कहलाएँगे। अब बात कर लेते हैं कॉन्जिक्यूटिव नंबर क्या होते हैं लगातार। सिंपली कह दे कि कोई भी कॉन्जिक्यूटिव इंटीजर्स बताइए, तो कॉन्जिक्यूटिव इंटीजर जैसे कि वन टू थ्री फोर लगातार, ये सारे सारे कॉन्जिक्यूटिव इंटीजर हैं। अब क्या दे कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर बताइए, लगातार इवन नंबर, जैसे कि पहला इवन नंबर अगर टू चूज करते हैं तो उसके जस्ट बाद में जो इवन नंबर है वो फोर आएगा। तो कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर कौन कौन से होंगे? Two four six eight ten and so on. और कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर्स कौन से होंगे? अगर फर्स्ट ऑड नंबर हम वन चूज करते हैं तो कॉन्जिक्यूटिव हो जाएंगे one three five seven and so on. Next है, आगे कुछ थ्योरम्स करते हैं।